नमस्कार दोस्तों, मैं आज आप सभी के लिए फिर से एक नई recruitment लेकर के आ गया हूं जो कि csir यानी कि वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद में निकली हुई है। यह csir राष्ट्रीय भूभौतिकीय अनुसंधान संस्थान वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद उप्पल रोड हैदराबाद तेलंगाना भारत से निकली हुई है। ये जो है इस इसके advertisement number six by twenty twenty one है जो कि एक सितंबर 2021 को रिलीज़ किया गया है। ये एक शाखा है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत वैज्ञानिक अनुसंधान का एक भाग है जो कि हैदराबाद में स्थित है। यह आपसे ऑनलाइन अप्लाई मांग रहा है जो कि जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट यानी कि कनिष्ठ सहायक अभियंता की पोस्ट और जूनियर stenographer यानी कि कनिष्ठ आशुलिपि के लिए आपको आशुलिपि के लिए आवेदन मांग रहा है। इसके अंदर आपकी जो ओपनिंग डेट है यानी कि आपकी जो ऑनलाइन अप्लाई की डेट है वो 13 सितंबर 2021 से चालू होंगे साढ़े नौ बजे से, और लास्ट डेट है जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की वो 15/10/2021 फ्राइडे छः पी एम तक रहेगी। और इसके अंदर बताया गया है कि आपको इसकी डेट का इंतज़ार किए बिना जल्दी से फॉर्म अप्लाई करना है। इसमें जो पहली पोस्ट है वो जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट जनरल के लिए है यानी कि कनिष्ठ सहायक अभियंता सामान्य के लिए आपकी पहली पोस्ट है। उसके अंदर छः पोस्ट हैं टोटल, तीन पोस्टें आपकी जनरल के लिए हैं और दो पोस्टें आपकी ओबीसी के लिए है और एक पोस्ट एसटी के लिए है। इसमें जो आपका वेतन है वो लेवल टू के अनुसार उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये फिक्स किया गया, जिसमें आपकी शुरुआत में जो आपको सैलरी मिलेगी यानी कि आपको ज्वाइनिंग के समय जो सैलरी मिलेगी वो बत्तीस हज़ार छः सौ रुपये पर मंथ प्लस में D A T A H R A वो अलग से आपको इसमें दिए जाएंगे। यानी कि आपके लिए एक बहुत अच्छी सैलरी वाली जॉब है और प्लस टू पास के लिए। इसमें आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो ट्वेल्थ पास होनी चाहिए और आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए और कंप्यूटर में आपकी टाइपिंग स्पीड जो कि बोर्ड द्वारा मांगी गई है वो आपके होनी चाहिए, जो कि 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में होती है। अगर आपकी इंग्लिश में नहीं है और आप हिंदी में देना चाहते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट आपकी हिंदी में होनी अनिवार्य है। इसमें आपकी एज अगर आप जनरल से हो तो 28 साल होनी चाहिए और ओबीसी से हो तो 31 साल होनी चाहिए और एसटी से हो तो 33 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसमें जो आपका काम है, selected candidate are required to do all clerical and typing jobs or other official work as assigned from time to time by the competent authority. इसके अंदर जो आपका कार्य होगा वो क्लरिकल प्रकार का और टाइपिंग प्रकार का ऑफिशियल वर्क होगा, जो कि आप और भी आपको टाइम टाइम पर जो अथॉरिटी द्वारा काम दिया जाता है वो आपको करना होगा।
दूसरी पोस्ट है जो आपकी जूनियर सेक्रेट जूनियर stenographer के लिए है, इसमें आपकी एक पोस्ट है और ये एक पोस्ट ओनली ओबीसी के लिए है। इसमें आपका जो वेतन होगा वो लेवल चार के अनुसार पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ होगा और इसमें आपकी जो शुरुआत में सैलरी मिलेगी वो तैंतालीस हज़ार तीन सौ अड़सठ रुपये, यानी कि आपकी तैंतालीस हज़ार तीन सौ रुपये ट्वेल्थ पास के लिए बहुत अच्छी सैलरी आप लोगों को इसमें मिल रही है। इसमें आपकी जो ट्वेल्थ पास होनी चाहिए और आपके प्रोफिशिएंसी जो कंप्यूटर के अंदर मांगी जाती है वो होनी चाहिए और आपके इसके अंदर जो कि बोर्ड द्वारा मांगा जाता है आपकी टाइपिंग स्पीड और इसके अंदर आपको आशुलिपि आना यानी कि स्टेनो भाषा आना अनिवार्य है जो कि बोर्ड के अनुसार निर्धारित की जाती है। इसमें आपकी जो ओबीसी की एज है वो तीस ईयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसमें जो आपका काम है वो आपको assigned time to time compu competent authority जो आपको अथॉरिटी द्वारा टाइम टू टाइम जो आपको stenographer का वर्क है वही करना होता है और इसके अलावा जो काम आपको अथॉरिटी द्वारा दिया जाएगा वो काम आपको इसमें करना है। इसमें आपकी टोटल सात पोस्ट हैं, जिसमें छः पोस्ट जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट सामान्य के लिए है और एक पोस्ट जूनियर stenographer के लिए है। अब इसमें आपकी जो टाइपिंग टेस्ट है वो ओनली क्वालिफाइंग नेचर का होगा और आपकी इसमें इंग्लिश में पैंतीस वर्ड पर मिनट होना अनिवार्य है और हिंदी में तीस वर्ड पर मिनट आपका होना अनिवार्य है। इसमें आपको जो बेनिफिट है वो डियरनेस अलाउंस यानी कि डीए, हाउस रेंट अलाउंस यानी कि एचआरए यानी कि मकान का किराया, डीए का मतलब डियरनेस अलाउंस यानी कि महंगाई भत्ता, ट्रांसपोर्ट अलाउंस यानी कि यात्रा भत्ता, ये आप सभी को जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट को मिलते हैं वो आपको सभी को इसके अंदर मिलेंगे। जो csir में सभी और गवर्नमेंट कर्मचारियों को मिलते हैं वो सभी भत्ते आपको भी इसमें दिए जाएंगे। और इसमें आगे जो लिखा हुआ है इसमें एज आपको मैंने बताई थी। इसमें आपका जो सिलेक्शन है वो टेस्ट के आधार पर होगा। इसमें आपका दो टेस्ट होंगे जिसमें आपका ढाई घंटे का समय दिया गया है। वो आपका सौ क्वेश्चन होगा और 200 नंबर का होगा। इसमें प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का होगा और इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी और यह ओनली क्वालिफाइंग नेचर का है और इसके लिए आपको एक टाइम है जो नब्बे मिनट दिया जाएगा, यानी कि एक घंटा तीस मिनट आपको इन सौ क्वेश्चनों के लिए दिया जाएगा और इसमें ओनली आपको क्वालिफाई होना है। इसमें आपके मेरिट लिस्ट में नंबर नहीं जुड़ेंगे और जो सेकंड पेपर है वो आपका जो मेरिट बनेगी वो सेकंड पेपर के आधार पर ही बनेगी, इसलिए आपको सेकंड पेपर की अच्छे से तैयारी करनी है। इसमें आपके जनरल अवेयरनेस यानी कि जीके से आपके पचास क्वेश्चन आएंगे, प्रत्येक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा, यानी कि पचास क्वेश्चन डेढ़ सौ नंबर के होंगे और इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी वन बाई थर्ड, यानी कि प्रत्येक तीन क्वेश्चन गलत करने पर आपका एक सही आंसर काटा जाएगा।
इसी प्रकार से इंग्लिश में भी आपके 50 क्वेश्चन होंगे, प्रत्येक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा, डेढ़ सौ नंबर का इंग्लिश का, इंग्लिश के क्वेश्चन होंगे, जिसमें one by third negative marking होगी और इसमें आपको जो टाइम है वो एक घंटे के लिए दिया जाएगा। और आपके सेकंड पेपर है जो ही आपके मेरिट लिस्ट का आधार है, इसी के आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी। इसलिए आपकी, आपको इसकी स्पेशल तैयारी करना है और आपको इसकी जो बुक है, जो कि इसकी तैयारी के लिए बेस्ट बुक है, वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में इनकी लिंक दे दूंगा। अगर आपको ये जॉब करनी है और बिल्कुल कम कंपटीशन में जाना है तो आप उन बुक को खरीद करके उन्हें पढ़ें और आप सौ परसेंट ये जॉब पा सकते हैं। इसमें जो अदर इन्फॉर्मेशन है वो है आपको इसके अंदर जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे एक साथ लगाने हैं पीडीएफ बना करके। जो जब आप ऑनलाइन अप्लाई करोगे उसमें आपको दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की मार्कशीट, अगर डिग्री आपके पास है तो पीजी डिग्री भी अगर है तो वो भी लगा देना। अगर आप गवर्नमेंट कर्मचारी हैं तो एनओसी आपको लगानी ज़रूरी है। और कैटेगरी सर्टिफिकेट यानी कि आपके जाति प्रमाण पत्र लगाना है, शॉर्ट सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो वो भी लगा देना है, और भी कोई अन्य सर्टिफिकेट आपके पास है तो वो भी आपको इसमें लगा देने हैं। और इसमें आपकी जो उसका साइज़ चालीस के बी होना चाहिए और सिग्नेचर जो है उसका साइज़ आपको बीस के बी से अधिक नहीं होना चाहिए। और इसमें अदर इन्फॉर्मेशन अभी मैं देखता हूँ। तो दोस्तों आपको ये फॉर्म ज़रूर अप्लाई करना है और इस फॉर्म को भर करके आपको ऑफलाइन मोड से इसको आपको बोर्ड में पहुंचाना अनिवार्य होता है, अन्यथा आपका फॉर्म रिजेक्ट माना जाता है। सो इसको जल्दी से अप्लाई करें और तुरंत भेज दें। इसके फॉर्म तेरह तारीख से अप्लाई होंगे, तो वेट ना करके तुरंत से इसके लिए अप्लाई करें। थैंक यू, धन्यवाद। और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको मेरे अलावा कोई भी यूट्यूब चैनल जो इसके बारे में आप जानकारी चाहते हो वो नहीं दे सकता। मैं जल्दी इसका प्रमोशन, प्रमोशन, प्रमोशन कैसे होता है, इसके अंदर क्या-क्या बेनिफिट होते हैं और क्या-क्या कार्य होता है, सभी कार्य जो भी आपकी सवाल होंगे वो मैं सभी आपको आप एक वीडियो बना करके इन सभी सवालों के आपके जवाब दूंगा। आप सभी मुझे जो भी सवाल पूछना है वो कमेंट में अवश्य लिखें। थैंक यू, धन्यवाद।